हेलो एवरीवन, नमस्कार। Welcome all of you Katare institute पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Mukesh katare. दोस्तों, MPPSC ने 17 दिसंबर को पीटी लिया था और उसकी जो आंसर की है, अभी फाइनल आंसर की नहीं डाली है उन्होंने, प्रोविजनरी डाली हुई है, बट इसमें उम्मीद नहीं है कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन चेंज होंगे। ऑलमोस्ट ठीक ही है, एक दो क्वेश्चन चेंज हो सकता है। एक दो क्वेश्चन चेंज होने के बाद भी मैं एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताने की कोशिश करता हूँ कि इस बार कितना कट ऑफ जाना चाहिए। दो बार, दो पार्ट में 87 और 13%। तो मुख्य जो लिस्ट है पार्ट ए, उसको देख लेते हैं। अनरिजर्व मेल के लिए 156 मार्क्स। देखो कट ऑफ डिसाइड कैसे करते हैं, cut off number of vacancy, paper का लेवल कैसा था, तो दो सौ उनतीस वैकेंसी हैं अभी लगभग, है ना, कुछ बढ़ सकती हैं, ढाई सौ भी हो जाएंगी तो मान लेते हैं। तो 156 जो है GS वन पेपर में सही होते हैं, यानी 78 के आसपास रहता है, तो जो अनरिजर्व में मेल का हो जाना चाहिए, ठीक है। फिर पिछली बार शायद 80 था। फीमेल के लिए 154 अराउंड, मतलब 75 से 76 क्वेश्चन सही होते हैं तो उसके लिए ये सेफ हो जाएगा। ओबीसी अगर हम बॉयज़ मेल की बात करें तो इसमें 76 कट ऑफ होगा 154 मार्क्स के लिए। फीमेल के लिए ये जाना चाहिए अराउंड 75 के आसपास। अब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में देखते हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ये 76 के आसपास रहेगा मेल के लिए, यानी एक सौ बावन अंक होना चाहिए, और फीमेल के लिए 150 यानी अराउंड 75 अगर सही है तो ये बिल्कुल सेफ हो जाता है। अब एससी कैटेगरी में जाते हैं, अनुसूचित जाति में मेल के लिए 69 होना चाहिए, 138 नंबर मिल जाए, और फीमेल के लिए जो है 134 हो जाए, यानी 60 नंबर मिल जाने चाहिए। एसटी में देखते हैं, अनुसूचित जनजाति में बॉयज़ के लिए 126 के अराउंड होगा, यानी 63 सही होना चाहिए, और गर्ल्स के लिए 124 अराउंड यानी 62 सही होना चाहिए। अनुमानित इसके हिसाब से कट ऑफ हो जाना चाहिए, ठीक है। अब पार्ट बी जो 13% है उसका भी देख लेते हैं, एक अनुमान है, तो इसमें अनरिजर्व के लिए अराउंड 75 के आसपास और जो ओबीसी के लिए 73 के आसपास होना, तो ये अनुमान है। अभी आप लोग ऑब्जेक्शन लगा सकते हो, यदि आपको लगता है कि आपके पास ऑथेंटिक सोर्स है तो लगाना चाहिए, अन्यथा मत लगाओ। मैंने चेक किया, जैसे पहले मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें आ, सही आंसर लगाने की कोशिश की थी, तो हो जाते हैं मेरे भी 5-7 क्वेश्चन गलत थे, कुछ मुझे नहीं भी पता थे। तो ऐसे आप एक सोर्स कंफर्म कर लो। सोर्स का मतलब रहता है जो लोग आपत्ति लेते हैं तो आपत्ति लो, आपके पास एविडेंस होना चाहिए, जैसे शासन का कोई पब्लिकेशन हो या एमपी बोर्ड का पब्लिकेशन हो, सीबीएसई बोर्ड का पब्लिकेशन हो, ठीक है, ऐसी कोई किताब या किसी न्यूज़पेपर, राष्ट्रीय स्तर के न्यूज़पेपर में कुछ घटना प्रकाशित हुई तो वो वहाँ पर वैलिड हो जाए।
तो बस इतना सा है। अब आपको स्टार्ट हो जाना चाहिए मुख्य परीक्षा की तैयारी करने के लिए। जितनी ज़्यादा आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करोगे उतना आपका स्कोर अच्छा रहेगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you. आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं।